हेलो स्टूडेंट्स वे रीडिंग सेकंड चैक्टर ओफ एट्ट क्लास ओके यह हमने यहां तक रीड कर लिया था जहां पर विलू को वह लड़की मिलती है और वह उसे साथ आने के लिए कहती है क्योंकि उसे बहुत बूख लगी होती है और बाद में विलू के पास कोई ओप्शन नहीं होता तो विलू उसके साथ चला जाता है और उसके बाद क्या होता है विलू रेड़ ओके विलू को पकड़ लेता है मेंस उसके पीछे चला जाता है उसके साथ हो जाता है क्योंकि वह स्टेशन चोड़ रही होती है विलू ने क्या देखा कि जो विकल्स है वो क्या है आई ही जा रही है वो किसी के लिए स्टोब नहीं हो रही है आई है श्मोक अन्डस फ्लीव एट हीम फ्रॉम ओल साइड जो धुआ है और डेस्ट है उसे हर तरफ से उसके उपर पढ़ रहा है मेकिंग इस हैड स्पिन और जो उसके हैड को क्या कर रहा है स्पिन कर रहा है मितलों घूम रहा है उसका हैड दे हैड तो वेट फॉर लॉंग टाइम बिफोर दे कुड़ फाइंड आप टू रन थू उसके जब तक कि वह विकल्स के आते थोड़ा गैप आते थो उन्हें ल चला जाए यह भी चला जाए हम वेट करते रहते हैं बट वह विलू तो उससे प्रकार कर रहा था बट वह गर्लें क्या फाइन उसे डैक किया खींचा और दूसरी साइड ले गई क्योंकि वीकल्स उनके लिए रुखने वाले नहीं थी वोसे कहते हैं तुम क्या सोती तुम क्या कर रहे हो गाइन से रहा रहे हो इफ यू स्टेंट अरांड इन दा मिडल ओफ दा रोल लाइक तैट यू विल बेच चटनी वो कहते हैं अगर तूम मिडल में खड़े हो जाओगी ना रोड के तुम चटनी बन जाएगी तुमारी विलू सहर्ट वास्टिल बीटिंग फास्ट और जी विलू का हार्ट है दिल है वह अभी बीट कर रहा होता है फास्ट विकॉज उसने कभी इधने वीकर उसने देखे रोड पे ही लुक बैक अट दा सेंटर स्टेशन और ट्राफिक स्पीडिंग वह क्या है बैक देखता है वह सुचता है कि इसे मैनेस कैसे किया यहां से आने के लिए मतलब वह गरल किसके ले आई तो वह सोचता या की से मैनेज कर लिया की इनसे विखल्स के बीच में से मुझे लिया आई देवाग्ट अलोंग दा साइड उफ दा रोड अंडर संद वो क्या है रोड के साइड में क्या वो करते हुए आती है अधि अंडर सम्हें सांद बोड पे साइड लगे होते हैं तो साइड बोड के अंदर नीचे आते हैं विलू लूट अपेर्थ पिक्चर्स विलू पिक्चर्स के और देखता है बन्यांज काई टाइस पैंस वूमन होल्डिंग बॉक्स the writing was all in English so he didn't know what it meant तो जो वो पिक्चर के और देख सकता है बट वो उसमें क्या लिखा है वो ज्यादा नहीं पड़ सकता क्यूंकि वो इंग्लेश में लिखा हुआ है he can't read English so वो क्या है इसका मतलब नहीं जानता है the girl turned on to a wide breeze and walked up जो घर्ल है वो केस के और एक wide breeze बहुत सा रपुल की और क्या है टन हो जाती है वहां पर मतलब चलने लग जाती है विलू stopped and peeped over the railing विलू क्या है stop हो जाता है और पीप मतलब जांकता है railing के और under him the road ran into the city उनके नीचे के एक road बनी होती है मतलब उस bridge से वो देखते हैं खड़े होके bridge की जो railing सी होती है ठीक है वहां से विलू देखने लग जाता है कि नीचे road बनी होई है और वो road city को जाती है in the distance he could see huge buildings and towers and more roads तो इसके बीच में वो क्या देख सकता है huge buildings बहुत बड़ी-बड़ी buildings, towers and बहुत सारी roads देख सकता है see that big building with the wall around it वो कहती है कि यह building को देखो जिसके चारो बोल बनी हुई दिवार बनी है if you are not careful you will soon be counting bars there अगर तुम यहां पर साफदन ना रहे तो तुम जल्दी ही bars गिन होगी counting bars there the girl greened girl ने कहा and pointed at huge building और किसकी और इशारा किया एक huge building की और इशारा करके भी बोली will you squinted and read the tamil sign central jail वी जो थोड़ा squint हो जाता है और तमिल साइन को रीड करता है जिस पर क्या लिखा होता है central jail राइट किया होता है why I have not do why I have not done anything wrong वो कहता क्यों मैंने कुछ गलत नहीं किया you don't have to do anything वो कहते तुम्हीं कुछ नहीं करना पड़ेगा just don't get caught that's all क्यों वो कहते है बस पकड़े ना जाओ बस इतना का कि वाट ड़सी मीन उसका मतलब क्या है विलू वांडर्ड विलू अस्चरे से सोचता है meanwhile the girl was already heading down the bridge with the sack on her shoulder what was in it तो वो गर्ल क्या है इसे बीच के है heading down मतलब bridge के नीचे के और जा रही होती है अपना sack उठाई हुए अपना थैला उठाई हुए अपने कंदे पर what was in it इसमें क्या है he had seen her putting plastic cups into it at the station उसनों से देखा था कि वो इसमें क्या कर रहे थी जो plastic cups है वो डाल रहे थी अपने sack में थैले में what are you carrying in that bag वो बोचता है कि तुम क्या लेजारी इस बैग में tanks, bottles, papers वो बोलती शाय तो आर्स कैनी मोर केशन बट वो क्या हो जाता है है वो ज्यादा केशन नहीं पूछता है फिर उससे it was still morning but the sun blastered down on the tar and willis bar bare feet burned बी भी morning का time होता है बट जो sun है वो blast हो चुक है तार पे मतलब road की तार पे पीगल चुक है मतलब वो तार जो हो है गर्म हो चुकी है और willis के bare feet है जो नंगे पाव है जो वो burned हो रहे हैं चल रहे हैं it was not like walking on a mud road ये mud road पे चलने जासा नहीं था मतलब कच्छी road पे चलने जासा he was soaked with sweat उसे क्या पसीना आ गया था he tried hard to walk in the shed and keep up with the girl at the same time वो क्या कर रहा था वो टाई कर रहा था कि वो शायां में चले और चल दे अल्दी गल के साथ ही चले चले she walked really fast वो क्या है चो लड़की होती पास चलती है how far away was the food और पता नहीं food कितनी दूर है after almost an hour of walking और वो कहती है कि एग घंटा और चलने के बाद they stopped in front of a big building फिर क्या करते है वो एक एग घंड़ चलने के बाद क्या बिग बिल्डिंग के सामने खड़े हो जाती है जिस पर लिखा होता है शिरी राज रजेश्वरी परसना कलयान मंडपंग रड विलू स्रोली इसे विलू क्या रड करता है स्रोली असाइन विद लेटर्स मेड़ फ्लार सैड ग्रोम जेवी विन्या विन्यागन ब्राइट रानी तो यह एक शादी होती जहांपे वो जाती है मिन्स विलू स्टेर्ड एड़ बिग गार्स पार्क आउटसाइड विलू क्या है कार्स को देखता है जो पार्क की होती है ठीक ह जिआइदो आइएक क्लोण की माला लगे होती है और अपने बा यूं में लगा लेती है और उसे कहती है आओ are we going to eat here क्या हम यहां पी खाने जा रहे हैं आस्क विलू फूछता है लोकिंग एड़ दा हुज हॉल एंड़ पेपल इंसाइड वह बड़े साइव हॉल के टियोर देखता है और लोगों को देखता है वहां पी होपस सेट दगल शेकिंग हर थम अंडर इस नॉस और गल क्या वोलती है हां आशा करती हूं और अपनी जो फिंगर है वो अपने आके नीचे से ऐसे करके नकरे से दिखा के जाती है लेडिम बेहाइंड दा होल और उसे क्या होल की पीछे ले जाती है देर वाजा बिग गार्बेज बीन ओवर फ्लॉइंग विद रबिश वहां पे एक गार्बेज बीन होता है जो गार्बेज से बरा हुआ होता है टू कोर्स पर स्टैंडिंग ओन दा फाइल इस मतलब डेर डेल के पास दो बख्री खड़ी होती है फाइटींग ओर बनाना लीफ किस लीइफ ते बनाना लीफ के लिए बनानाकी जो शिल्कमानलो पती बिदो पती होते हों कर रूँज को्तित हैं ऑनकी ऊद्य वाउड प्लाइज को मख्यां और उनकी ह mejorar और भीन गह होती है तर पदार्थों की जैसे स्मेल आती है वैसे आरी होती है दगल पिक्ट अपा स्क्वेशी बनाना है डिट आउट विलु एक स्क्वेशी मतलब करस्ट सा किया हुआ ठीक है बनाना जो उसको विली को देती है पिक करके और बोलते हैं यह तुमारा फूद विलु वा शॉक्ट विलु शॉक्ट हो जाता है और वी गॉयं टूइट देर लेफ्टोवर्स क्या हम उनका बचे हुआ खाने चाह रही है छे वाट यू थिंक आई हैं डॉग आई उनली टेक अन्टस्ट फूड वह कहता है तुम के सोती म मैं डोग हूं मैं सिर्फ उन्टस्ट फूड खाता है जिसे किसीने टचना किया हूं मैं खुद का खाता हूं में हेर सम्मोर कैच शीत्रियू हमा बड़ा और बाद में वह से एक बड़ा चुकुई पहनेविल चीज है ठीक है वह उसके और फैंकती है विलू लोक्ट आट इ देखता है विलू स्क्राइब कम ओन हीरो एट वह कहती हिरो इसे खालो यू तिंक आई लाइक तुम्हें क्या लगता है मुझे यह पसंद है आई टोल्ड यू आइल पांड यू सम्थिंग टू एट मैंने आपको कहा था कि मैं तुम्हारे लिए कुछ फूड करूंगी यह बैटर यह वर यू गैट अंतिल यू आव यूर और वन्मानी कि तुम क्या है यह बैटर है कि तुम इसे खालो जब तक तुम्हारे पास खुद के पास पैसा नहीं आता तुम्हारे खुद का मतलब खाने के लिए वेलु हैजिटेटेटर विलू हैजिटेट होता है गप्ड गप्ड मतलब निगल लेना चल्दी से लिए कर्प टाउन दा बनाना एंड वर्ड़ा वो क्या है गप्डाउन कर लेता है निगल लेता है जैसे बनाना और वर्ड़ा को इस टॉमक फैल्ट बैटर इमीडेटली और उसका पेट है वह बैटर फिल करता तबी यू में टाइम मोर और भी खा सकता था बर्ड़ गर्ल कोड फाइंड ओल्नी वन मोर बनाना विशी एक्ट हर साल और बट लड़की को क्या है उस गर्ल को क्या एक ही बनाना मिला था जो उसने खुद ने खाना था इस टू अरली यह बहुत चल्दी है हमें बहुत चल्दी है यह वह उन्होंने टीफिन फिनिश के अपने इप यू आप यू अब भी भूकियो यू वह फूर दैंट तो फिनिश लांच तो तुम्हें उनका लांच खतम होने तक इंद्वियार करना पड़ेगा यू कैन वेट इफ यू व शी पिक्ट अप कपल अप बोटल सुसे ने कुछ बोटल सुठाई प्रोम दा हीप देर से अन्थिव इट इन्टो अर सैक और अपनी बैग में फैंक दी दैन शी वाप और वो चलने लगी फिर विलू पैनिक्ट विलू पैनिक्ट हुआ थोड़ा दुखी हुआ और उसे कोई आइडिया निया कि वह कहां था और उसे क्या करना था इड़ बैटर तो इससे यह बैटर है कि उससे चिपके रही वो उसकल से इसा लगता है कि वह सारे अपने यहां के चरोर की वह जानती है रहन आफ्टर हर अगें वह उसके पीछे बाग जाता है दुबारा यह काल्ड वह बोलता है उसे इंफैक्ट उसे नेम अभी तक नहीं बता हो तो उस गरल का आई वाट यूर नेम और भागते बागते उससे उसके बीछे बागते बागते उससे नाम भूसता है अपना उसका इस टॉप्ड एंड टर्न अरांड वह स्टॉप हो जाती है और वापिस देखती है ओ तो यू हैब बिन फॉलों में अराउंड विदाउट आवन नौन माइन नेम चेया तो तु किया अगर दे हो तुम्हें पूड किस ने दिया कैना कम विद यू किया मैं तुम्हारे साथ आ सकता हूँ वेर आई गॉइंट तुम कहां जारे हो कम इफ यू वांट आज आओ अगर तुम चाते हो इस बैग इस फुल यह बैग फुल हो चुका आप तो गैट अनजर वन औ पड़ेगा दूसरा बैग लाने के लिए टोके वी विल रीड नेक्स पार्ट ओफ दिस स्टॉरी नेक्स वीडियो थैंक्स हैव नाइस टेट